राजधानी जयपुर में बनाए गए बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम यानी BRTS Corridor अब जेडीए के लिए दुविधा बनता जा रहा है। इस कॉरिडोर में हो रहे हादसों के बाद जेडीए इसका अध्ययन करवा रहा है। इस बीच इसे ग्रीन कॉरिडोर में बदलने की भी चर्चा शुरू हो गई है। हालांकि पिछले दिनों विधानसभा में यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल BRTS Corridor को नहीं हटाने की भी बात कह चुकी हैं। ऐसे में यह कॉरिडोर आफत बनता जा रहा है। करीब 170 करोड़ रुपए की लागत से बनाए गए BRTS Corridor का उद्देश्य पब्लिक ट्रांसपोर्ट को सुगम बनाना था, लेकिन इस कॉरिडोर से आमजन को परेशानी झेलनी पड़ रही है। सार्वजनिक परिवहन के नाम पर ये कॉरिडोर कोई काम नहीं आ रहा है। करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद ये Project हादसों का कॉरिडोर बन चुका है। ऐसे में अब ये Project जेडीए के गले की फांस बन चुका है। इस बीच जेडीए और नगरीय विकास विभाग इसे ग्रीन कॉरिडोर बनाने की तैयारी में जुट गया है। इसे लेकर जेडीए ने पीढ़ी कोर से अध्ययन करवाने की तैयारी की है। ये संस्था इस कॉरिडोर की स्टडी करेगी। इस पर कितना ट्रैफिक दबाव रहता है, हादसे वाले पॉइंट कौन से हैं, वो भी चिन्हित किए जाएंगे। इसके साथ ही इस संस्था से कॉरिडोर की मॉडिफिकेशन को लेकर भी सुझाव मांगे जाएंगे। वहीं जानकारों का कहना है कि इसे ग्रीन कॉरिडोर में बदलने की तैयारी है। नगरीय विकास विभाग ने भी इसे लेकर राय दी है।